So welcome to Sankatmochan for general awareness. हम लोग इस बार एक नया सीरीज स्टार्ट करने जा रहे हैं जिस सीरीज का नाम इंटरनेशनल रिलेशन एंड इस सीरीज में सबसे ज़्यादा हम लोग ये फोकस करेंगे कि इंडिया का जो अभी डिप्लोमेसी है, प्रेजेंट foreign policy है, वो किस रूप से शेप हुआ। ये सिर्फ अभी जो है इसके पीछे history क्या है, जितनी भी history से रिलेटेड चीज़ हैं foreign policy का, उसको देखते हुए हम लोग प्रेजेंट foreign policy को डिस्कस करेंगे और इस foreign policy का होने का हमें क्या फ़ायदा है, क्या लाभ है, ये सब कुछ बहुत ही डिटेल तरीके से डिस्कस करेंगे। सबसे बड़ी बात इसमें यह है कि हम लोग इसको बेस से चालू कर रहे हैं और ये किसी भी किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम, कॉमन जनता, कोई भी पीपल हो जो इस वीडियो को देखेगा उसे ये ज़रूर से फ़ायदा होगा कि उसे 360 degree of entire foreign policy, जो भी foreign policy है इंडिया का, उसका सारा ज्ञान और सारे रीजंस और ये जो अभी हमारा प्रेजेंट डिप्लोमेसी है जो कि हमारे फॉरेन मिनिस्टर एस Jayshankar के द्वारा दिखाया जा रहा है एंड श्री narendramodi जी के गाइडेंस में जो इंडिया का फॉरेन में स्टेचर बढ़ा है वो क्यों बढ़ा है, इस डिप्लोमेसी को आइए हम लोग जानते हैं। तो इस लेक्चर में सबसे पहले हम लोग क्या डिस्कस करेंगे, most hot topic that is India France. At present France ने मोदी जी को अपने सबसे हाईएस्ट सम्मान से ये दिया है, नवाजा है। तो हम लोग इससे पहले ये जाने कि ये france ने जो किया एट प्रेजेंट क्या सिनेरियो बन रहा था जो france ने दिया, क्योंकि france सबको ये औहदा नहीं देता है। तो ये औहदा मिलने का रीजन क्या-क्या है, इसके पीछे क्या डिप्लोमेसी है, क्योंकि एक बात हमेशा याद रखिएगा कि कोई भी इवेंट जो इंटरनेशनली हो रहा है उसका असर पूरे दुनिया में पड़ता है, उसका कोई ना कोई रीजन जरूर होता है। इस रीजन को हम और आप मिलके जानते हैं। तो सबसे पहले इस लेक्चर में हम लोग डिस्कस ये करेंगे कि इंडिया france का हिस्टोरिक रिलेशनशिप कैसा रहा। इंडिया france सबसे आ रहे हैं मध्यकालीन से, तब से हमारा france के साथ रिलेशन कैसा रहा और आज जो रिलेशन है उसको सेव कैसे किया गया। आज जिस स्टेचर में france और इंडिया है उस स्टेचर तक पहुँचने के लिए इंडिया को क्या-क्या करना पड़ा, क्योंकि आपको पता है यूरोपियन नेशंस हमें थर्ड कंट्री मानती थी। आज़ादी के टाइम हर यूरोपियन नेशन यूएस के तरफ था और जो भी आज़ाद हो रहा था कॉलोनीज उसे थर्ड वर्ल्ड माना जाता था, उसे गरीब देश माना जाता था। तो एट प्रेजेंट अगर हम लोग इतने अच्छे कंडीशंस में हैं, foreign policy हमारा इतना स्ट्रांग है, तो उसके पीछे जो भी रीज़न है, चाहे वो आप चाणक्य नीति ले लीजिए, चाहे वो कृष्ण जी का महाभारत का ज्ञान ले लीजिए, हर कुछ इस्तेमाल किया जा रहा है। और यही चीज छोटी-छोटी बारीकियां हम आपके साथ डिस्कस करने के लिए आगे बढ़ते हैं। पहला चीज, इस लेक्चर सीरीज का फ्रेज ही चालू करते हैं, श्री कृष्ण ने क्या सजेस्ट किया था हमें। तो हमें श्री कृष्ण से सजेशन ये था कि philosophy of power dynamics underlines everything. इसका मतलब क्या हुआ? पावर डायनेमिक्स आप समझ रहे हो कैसे शिफ्ट हो रहा। पहले यूएस और रशिया था, अब वेरियस अदर पावर पॉइंट्स आ रहे हैं। चाइना, इंडिया, साउथ अफ्रीका के तरफ में उस जोन में ब्राजील ओवरकमिंग डेवलपिंग नेशन है। तो ये different power dynamics, Saudi, UAE आपस में मिलके वेस्ट एशिया में पावर डायनेमिक्स चेंज कर रहे हैं, इसराइल अपना नॉर्थ में। तो ये सब पावर डायनेमिक्स को समझना जरूरी है। अब क्या है कि सब कोई यूएस और रशिया इस दोनों के तरफ नहीं है। इनफैक्ट नैम पे भी एक वीडियो डाला गया है और मैं कॉम्प्रिहेंसिव वीडियो नैम का भी लेके आऊंगा, नॉन अलाइंड मूवमेंट, जो कि जवाहरलाल नेहरू द्वारा नॉन अलाइंड मूवमेंट को स्टार्ट किया गया था। क्या इंडिया आज भी उसे फॉलो कर रहा है? अगर फॉलो कर रहा है तो ऐसा क्या था जो 1947 1950s का जो सोच था, क्या वो आज भी इंडिया को फायदा दे रहा है? तो यही सब समझने के लिए हम ये सीरीज चालू करते हैं और आइए इंडिया france का रिलेशन हिस्टोरिकली समझते हैं। सेकंड सीरीज में हम इंडिया france का प्रेजेंट रिलेशन और france की तरफ से, इंडिया की तरफ से क्या सोच है, क्या ये है, उसे डिसाइफर करेंगे। चलिए, और ये सीरीज मोस्ट कॉम्प्रिहेंसिव होगा, चाहे वो कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए हो, चाहे वो जनरल नॉलेज के लिए हो। इससे ज्यादा कॉम्प्रिहेंसिव सीरीज आपको यूट्यूब में एट प्रेजेंट नहीं मिलेगा, दैट्स अ गारंटी। सबसे पहले क्या है, क्या है डिप्लोमेसी और डिप्लोमेसी का फायदा क्या है, क्यों यूज किया जाता है डिप्लोमेसी। आपने एक वर्ड सुना होगा, सॉफ्ट पावर। आए दिन न्यूज़पेपर और न्यूज में भी आता है, एंड हार्ड पावर। और एक और वर्ड है जिसका नाम है स्मार्ट पावर। मैं ये तीनों वर्ड को अभी हल्का हल्का समझा देता हूं। सॉफ्ट पावर वो है जैसे कि आप किसी को अपना मैसेज थ्रू मूवीज दे रहे हैं, थ्रू कल्चर दे रहे हैं, या थ्रू सर्टेन, जैसे कि सॉफ्ट पावर का एक सबसे बड़ा चीज क्या है, बीबीसी।
बीबीसी न्यूज जो यूके का है वो वर्ल्ड में सारे कंट्रीज में, ऑलमोस्ट सारे कंट्रीज में है एक्सेप्ट चाइना। तो बीबीसी अपना नैरेटिव पुश फॉरवर्ड करता है किससे? सॉफ्ट पावर के थ्रू, यूके, क्योंकि बीबीसी फंडेड किससे है? यूके से है। और ये एक कंट्रोवर्सी भी था हाल फिलहाल, जो डॉक्यूमेंट्री आई थी वो डॉक्यूमेंट्री बीबीसी द्वारा ही लाई गई थी। फाइन, अब चलते हैं हम लोग हार्ड पावर के तरफ। हार्ड पावर के तरफ क्या, जैसे चाइना भी कर रहा है ताइवान को, या तो तुम मेरे में जुड़ जाओ या तो मैं तुम्हें जोड़ लूं, जो कि रशिया कर रहा है यूक्रेन को, या तो तुम मेरा बात मानो या तो मैं तुम पे हमला कर दूंगा। और ये हमला हुआ है, और ये हमला भी क्यों हुआ है इसे भी हम अच्छे से डिस्कस करेंगे। क्या इसमें पूरी की पूरी रशिया की गलती है या यूएस की गलती है, यूक्रेन की, इसे भी हम समझेंगे। चलिए, इस दोनों के बीच में एक बैलेंस आता है स्मार्ट पावर। स्मार्ट पावर वो होते हैं जो कि अपना सॉफ्ट पावर तो यूज करते ही करते हैं। सॉफ्ट पावर में एक बहुत बड़ा रोल इंडिया के सॉफ्ट पावर में एक बहुत बड़ा रोल जो इंडियंस अमेरिका या जो इंडियंस यूरोप या जो इंडियंस फॉरेन कंट्री में रहते हैं वो प्ले करते हैं। क्यों? क्योंकि वो प्रमोट करते हैं अपना कल्चर। एंड राइट now अगर वो वहाँ के निवासी हैं तो वो वहाँ वोट करते हैं। जैसे कनाडा में आप देखते हो खालिस्तानियों पे उतना एक्शन नहीं होता, क्योंकि वहाँ पे सिख कम्युनिटी जो कि खालिस्तान को सपोर्ट कर रही है वो कैनेडियन प्राइम मिनिस्टर, प्रेसिडेंट और उनके पार्टीज को वोट करती है। तो ये है सॉफ्ट पावर। बट इंडिया को जब अपना काम कराना पड़ता है तो इंडिया हार्ड पावर पे बिलीव नहीं करता है। अनटिल अनलेस हमारे पे कोई अग्रेशन ना हो, हम लोग किसी पे हमला करने नहीं जाते हैं। और स्मार्ट पावर यहीं आता है प्लेस कि हम लोग डिप्लोमेसी से भी हराएंगे, जैसे कि इंडिया चाइना को जवाब दे रहा है, इंडिया पाकिस्तान को जवाब दे रहा है, इंडिया टर्की को भी जवाब दे रहा है। आप ध्यान से देखेंगे तो टर्की को भी जवाब दिया जा रहा है स्मार्ट पावर की तरह। और हार्ड पावर भी उसमें थोड़ा सा यूज होता है, जैसे मिलिट्री एक्सरसाइज। अब जैसे इंडिया टर्की के बगल में ग्रीस में जाके मिलिट्री एक्सरसाइज कर रहा है, तो ये एक संदेश है टर्की को कि आप हमारे कोई भी इंटरनल मैटर में नहीं कहेंगे। अगर आप इंटरनल मैटर पे कहोगे तो हम diplomacy and with various other exercise, military exercise, हम लोग अपना स्मार्ट और सॉफ्ट और हार्ड पावर मिला के दिखा रहे हैं। फाइन, ये सबसे अच्छा तरीका है किसी चीज को हैंडल करने का, और इसी को डिप्लोमेसी का एक रूप भी कहा जाता है। चलिए, और यही होता है जब डिप्लोमेसी खत्म हो जाता है तो वॉर चालू हो जाता है, क्योंकि जहां डिप्लोमेसी, जहां बातचीत खत्म हो गई वहां आता है वॉर। इसीलिए रशिया यूक्रेन को रोकने के लिए सब कोई कह रहे हैं कि टेबल पे आके बात किया जाए। Let's see what future unfolds. आगे बढ़ते हैं, पहले हम लोग चालू करते हैं इंडिया का हिस्टोरिक एंगेजमेंट विद France.
क्या कितना हिस्टोरिक है, क्या ये मेसोपोटामिया के समय से इंडस वैली का जैसा था उतना है या उसके बाद है। तो ये है फ्रॉम पास्ट टू प्रेजेंट। ये सीरीज में हम लोग पास्ट से लेके अभी तक बात करेंगे और उसके बाद जो इसका सीरीज 2 आएगा उसमें हम लोग 360 डिग्री डायमेंशन को टच करते हुए सारे एक एक टॉपिक को उठाते हुए कि हर टॉपिक France और इंडिया के रिलेशन को शिप को कैसे स्ट्रॉन्ग किया है या कैसे अफेक्ट किया है, क्योंकि स्ट्रॉन्ग तो हुआ है, उसका रीजंस क्या है वो भी समझेंगे हम लोग। अब क्या है यहाँ पे, सबसे पहले हम लोग इंटरनेशनल रिलेशन को समझने के लिए एक बहुत बड़ी गलती करते हैं, जो कि सारे कोई इस चीज पे ध्यान दीजिए कि we come, we have come to focus entirely on diplomacy and conflict cooperation equation. मतलब या तो डिप्लोमेसी देख रहे हैं हम लोग, या तो कहीं कॉन्फ्लिक्ट है और कॉपरेशन है। मतलब क्या है, जैसे यूएस का साथ नहीं हो तो आप रशिया के साथ हो, इज it? ऐसा नहीं है। तो हम लोग इस चीज पे ध्यान दे रहे हैं। इस चीज से थोड़ा हट के देखा जाए तो एक हिस्टोरिकल वे भी है जिसको समझना बहुत जरूरी है कि इंडिया रशिया के अगेंस्ट हर जगह बयान क्यों नहीं दे रहा या एनीथिंग। France एक वीटो पावर नेशन है यूएन में, तो France एंड रशिया ये दोनों वीटो पावर है, but France at present European Union में एक लौता है क्योंकि यूके हट चुका है। याद रखिएगा यूके यूरोपियन यूनियन को छोड़ चुका है, तो France एक लौता है जो यूरोपियन यूनियन में वीटो पावर रखता है। एंड France इंडिया की तरफ अगर है तो इंडिया का बहुत सारा चीज बहुत ही आसानी से माना जा सकता है यूएन में, और यूएन रिफॉर्म में भी France इंडिया का सपोर्ट कर रहा है। तो अब आते हैं क्या हिस्टोरिकल, आप इसे पहचान रहे होंगे, अगर नहीं तो इनका नाम है फ्रांसिस बर्नियर। ये मुगल एम्पायर के टाइम में आए थे और इन्होंने एक बुक भी लिखा था। अब देखिए यहाँ हमारा एंशिएंट इंटरेक्शन France के साथ नहीं है, यहाँ हम लोग का मीडिएवल इंटरेक्शन है। France या यूरोप को हमारे बारे में कब पता चला? जब अरब ट्रैवलर्स हमारे यहाँ से स्पाइसेस ले जाके यूरोप में बेचते थे, तब उन्हें समझ में आया कि हाँ इस तरीके से इंडिया या फिर इंडियन सब कॉन्टिनेंट में पहुंचा जा सकता है। उन्होंने सी रूट निकाला, क्योंकि अरब ट्रैवलर्स उन्हें जाने नहीं दे रहे थे, तो उन्होंने सी रूट निकाला, उन्होंने लैंड रूट भी निकाला, इस बारे में भी बात किया जाएगा इस सीरीज में। तो ये जो इंटरेक्शन है ये मीडिएवल इंटरेक्शन से चालू है। तो पहला क्या हुआ यहाँ पे, बुक का नाम जो कि बर्नियर जो इंडिया में आके रहे थे, 12 साल रहे थे बर्नियर, उसका नाम है travel in Mughal empire, fine. और इसका बाद ये कश्मीर तक गए थे, समझ रहे हैं कि मुगल अंपायर कितना बड़ा है, और ये कश्मीर तक जाके देखे थे। तो इनका बुक बहुत ही कॉम्प्रिहेंसिव है, इनके बुक से बहुत सारी मुगल अंपायर के बारे में जानकारी मिलती है। सेकंड, जीन बैप्टिस्ट, इनका भी एक लिखा हुआ है सिक्स वॉयज, और आज भी ये बुक बहुत ही वैल्यूएबल इंफॉर्मेशन उस समय की प्रोवाइड करती है। अब क्या है कि हमारे ये तो पता ही है कि मुगल जैसे जैसे कमजोर पड़ा, मराठा आए, और मराठा जब कमजोर पड़े तो मराठा को ओवर पावर किस तरीके से किया गया और पूरे एक छत्र राज यूनाइटेड किंगडम का था। बट इसी टाइम सारे यूरोपियन कंट्री, चाहे आप फ्रेंच बोल लीजिए, चाहे आप दूसरे कंट्रीज कह लीजिए, डच कह लीजिए, ये सब आए, ये सब कुछ कुछ लैंड कैप्चर किए। और ये कैप्चर कैसे किया गया? ये थ्रू वेरियस अदर फैक्ट्स, चाहे किसी को सपोर्ट करके राजा बना दीजिए, उससे आप लीज में ले लीजिए जमीन और फिर उन्हें हरा दीजिए, वैसे ही करके इन्होंने सारे तरह से लिया। तो फ्रेंच ने भी हमारा जो गोवा का पार्ट है इस तरफ का, ये सब फ्रेंच ने लिया था। सेकेंडली, कार्नेटिक वॉर के बारे में आप लोगों ने सुना होगा। कार्नेटिक वॉर है क्या? क्या कार्नेटिक वॉर इंडिया में हुआ था? और हुआ था तो क्यों हुआ था, उसका कोई रीजन था? तो कार्नेटिक वॉर जब भी होता था तो ये होता था यूरोप में या किसी और जगह में, बट जहां भी यूके और france होते थे, ये कार्नेटिक वॉर अगर इंडिया में ये दोनों पावर है तो दोनों वहां लड़ने लगेंगे, अगर ब्राजील या फिर साउथ अफ्रीका में है तो वहां लड़ने लगेंगे, यूरोप में तो लड़ाई हो ही रही थी। तो इसे कहते हैं कार्नेटिक वॉर। तो कार्नेटिक वॉर में और भी बहुत कुछ हुआ था, जो बंगाल को हरा दिया गया था और लॉर्ड क्लाइव बंगाल से बहुत ज्यादा पैसा लेके आए थे और आर्मी भी, और फिर यूके ने france को थर्ड कार्नेटिक वॉर में हराया था। तो ये जो चला 1746 से 1763, जहां पे फ्रेंच को हरा दिया गया। बट इसको प्रॉक्सी वॉर, वही मैंने जो कहा था प्रॉक्सी वॉर कहते हैं। प्रॉक्सी वॉर कैसे? हर जगह लड़ा जा रहा है, कोई रीजन नहीं है इंडिया में इन लोगों को लड़ने का, बट ये लोग लड़ रहे हैं just for the power dynamics. Now ये खत्म। अब आइए मॉडर्न टाइम्स में। मॉडर्न टाइम्स में फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में इंडिया ने पार्टिसिपेट किया था और इंडिया को बिना बोले ही इसका पार्ट बनाया गया था, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर का भी, सेकेंड वर्ल्ड वॉर का भी। फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में ये लालच दिया गया था कि आप लोग को स्वराज दिया जाएगा। स्वराज क्या होता है? सेल्फ गवर्नमेंट। बट और इन्होंने कहा था कि हमारा वर्ल्ड वॉर खत्म हो जाए उसके बाद हम लोग आपके बारे में देखेंगे। बट मिला क्या? हमारा 1990 का जो एक्ट आया था, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट, इसमें धोखा ही मिला। इसमें बहुत मिनिमम नंबर ऑफ पावर दिया गया और ना के बराबर, जिसका कोई भी टाइम में गवर्नर जनरल ओवरराइड कर सकते थे। Now let's start. तो यहां पे देखिए, गब्बर नेगी, ये नाम आप लोगों ने सुना होगा क्योंकि प्राइम मिनिस्टर जब हमारे प्राइम मिनिस्टर गए थे 2015 में तो ये विजिट किए थे गब्बर नेगी का मेमोरियल को, वहाँ पे ये फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में लड़े थे। फाइन। अब क्या है कि जो भी चीज चल रहा है इंडिया france के बारे में उसे समझना बहुत जरूरी है, बिकॉज हमारा क्या है, कॉमन विजन है। What do you mean by common vision? हर एक कंट्री का कॉपरेशन जो होता है वो कॉपरेशन किसी कॉमन चीज में होता है। मान लीजिए कि इंडिया और france डिफेंस में तो कॉपरेशन कर रहे हैं या फिर एक्सपोर्ट इंपोर्ट में कॉपरेशन कर रहे हैं, बट क्या पूरा एक्सपोर्ट इंपोर्ट में कॉपरेशन हो रहा है? नहीं। जहाँ दोनों देश को फायदा है वहीं कॉपरेशन हो रहा है, जहाँ एक दूसरे से फायदा है वहीं कॉपरेशन हो रहा है। बट अगर इंडिया को उनसे फायदा निकालना है तो इंडिया क्या करेगा? हार्ड पावर तो यूज कर नहीं सकता, because we are not on the fight with any of the European nation right now. हम लोग लड़ाई में नहीं हैं, तो हम लोग यूज करेंगे स्मार्ट पावर। स्मार्ट पावर यहाँ कैसे यूज होगा? एक तो हमारे वहाँ पे जो भी हैं स्टूडेंट्स या फिर काम करने वाले लोग, वो लोग के तरफ से प्रेशर जाएगा, क्योंकि अगर वहाँ के वो निवासी हैं तो वो वोट करेंगे। अ, वोट करेंगे तो इंडिया कहीं भी बहुत ही ज़्यादा सिग्निफिकेंट नंबर्स में इंडियंस है और they can affect the result. तो ये एक पार्ट हो गया सॉफ्ट पावर का। स्मार्ट पावर कैसे? अगर आप नहीं दोगे डिफेंस इक्विपमेंट तो मैं किसी और से लूँगा, लॉस किसका? france का। अगर आप डिफेंस इक्विपमेंट के साथ हमें ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी नहीं दोगे तो we will deal with any other nation who is willing to provide equivalent number of defense equipment with safety, with priority of good equipment and transfer of technology. मतलब कि अगर आप नहीं तो कोई और देगा। सो, फायदा हमारा तभी होगा जब हमें ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी मिलेगा। ये एक स्मार्ट पावर का गेम है। आप देख रहे हो राफेल जब इंडिया ने खरीदा तो राफेल में इन्वेस्टमेंट भी आया था इंडिया में। ये कैसे हुआ? ये स्मार्ट पावर। सिर्फ खरीद लेने से क्या होगा, टेक्नोलॉजी आएगा तब तो हम लोग बनाएँगे अपने से, जीवन भर तो खरीद के काम चला नहीं सकते। तो यहाँ है bilateral relation where both country are cordial and progressing at rapid pace, मतलब साथ में चल रहे हैं और प्रोग्रेस कर रहे हैं। India's bilateral relation with France depends about twin component of diplomacy and defence. See, twin component है, डिप्लोमेसी भी है और डिफेंस भी है, ठीक है। और क्या है, It's not incorrect to suggest that trade and economics is being becoming a reason of bilateral relation as well. देखिए, मैंने आपको ट्रेड के बारे में पहले मेंशन किया था, क्योंकि आपको पता है जितने भी यूरोपियन कंट्रीज है एट प्रेजेंट, यूके भी हमारे साथ फ्री ट्रेड एग्रीमेंट साइन करना चाह रहा है। क्यों? एक तो यूके निकल चुका है, सेकेंडली कोई भी यूरोपियन कंट्रीज चाइना पे एक तरीके से पूरे डिपेंडेंस नहीं हो सकते, क्योंकि कोरोना के टाइम में जो सप्लाई चेन पे असर पड़ा था उस सप्लाई चेन पे फिर असर ना आए, इसीलिए चाइना प्लस वन का पॉलिसी फॉलो हो रहा है। मतलब चाइना तो है, उसको रिप्लेस तो तुरंत किया नहीं जा सकता, बट चाइना के ऊपर पूरा डिपेंड भी नहीं रहा जा सकता, तो उसे इनिशियली धीरे धीरे रिप्लेस कैसे किया जाए, तो इसमें आता है ट्रेड, इकोनॉमिक्स। और दूसरी बात हमारा कंजम्पशन पैटर्न, क्योंकि हमारा जो लोअर मिडिल क्लास है वो अब मिडिल क्लास हो रहा है, और जो मिडिल क्लास है उनका इनकम बढ़ने से वो हायर मिडिल क्लास में जा रहे हैं। फाइन, जब इनकम बढ़ता है तो कंजम्पशन बढ़ता है। अब आप देखिए, एट पहले हम लोग छोटा फोन यूज करते थे और पाँच सात साल चलती थी, अब जो फोन यूज कर रहे हैं वो मुश्किल से उससे दस गुना महँगा और मुश्किल से साल डेढ़ साल में चेंज हो रहा है, चाहे वो स्टेटस बोल लीजिए चाहे वो नीड बोल लीजिए, बट वो हो रहा है। तो ये जो कंजम्पशन पैटर्न बढ़ रहा है तो इसका फायदा सारे यूरोपियन के सारे वर्ल्ड उठाना चाहते हैं, और इंडिया के पास इतना बड़ा मार्केट है कि इंडिया खुद को तो सस्टेन कर ही सकता है और इंडिया दूसरे का भी इक्विपमेंट्स हो गया या टेक्नोलॉजी हो गया, ये सब भी कर सकता है। तो इसलिए ट्रेड एक बहुत बड़ा सेंटर है इंडिया के लिए और ये एक बहुत बड़ा पॉजिटिव पॉइंट भी है। Fine, India France establish strategic partnership 1998 में। स्ट्रैटेजिक पार्टनरशिप एक तरह से ये होता है कि हम लोग मिलिट्री हो गया, मिलिट्री इक्विपमेंट हो गया, हम लोग सब मिलिट्री एक्सरसाइज हो गया, इसमें कॉपरेशन बहुत बढ़ाएँगे। इनफैक्ट इंटेलिजेंस शेयरिंग हो गया। देखिए, अगर आपके पास कोई इंटेलिजेंस है और वो आप दूसरे से शेयर कर रहे हैं और बदले में उनकी भी इंटेलिजेंस आपको मिल रही है, तो ये आपको प्रॉपर टाइम में प्रॉपर एक्शन लेने में बहुत हेल्प करता है। फाइन, अब आइए, जैसे यूएस के साथ हम लोग वेरियस अदर कॉमकासा हो गया, डिफरेंट डील साइन किए, वो सब पे भी हम लोग आएँगे आगे चल के। क्या है यहाँ पे, India growth as an economic power house, जो लिबरलाइजेशन हुए हैं 1992 के बाद, तो इंडिया का ग्रोथ जो है वो इकोनॉमी में बहुत ही अच्छा हुआ है। Definitely China has overpowered us in economic growth, but India is catching pace with China. और अभी जो रिफॉर्म्स आ रहे हैं it's showing the positive result, क्योंकि आप खुद देखिए पूरे वर्ल्ड में six to seven percent grow करने वाला एक ही इकोनॉमी है, not even China, it's India. Fine, तो इसलिए, और france तो है ही most dependable partner in European Union. मैंने ये भी कहा था कि france के पास वीटो है और france वीटो यूज करता है और कर भी सकता है फ्यूचर में भी इंडिया के लिए। और जो यूएन में रिफॉर्म लाना है यूनाइटेड नेशन में, उसके लिए france एक बहुत ही सहायक हमारा मित्र देश है। तो India France का बायलैटरल रिलेशन ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में बहुत इंपॉर्टेंट है, same as India US relationship. समझ रहे हो? अगर ये इस लेवल पे हम लोग का रिलेशनशिप रहेगा दो कंट्री के साथ, तो दो कंट्री आपस में क्या करेंगी, होड़ करेंगी किस चीज पे, डिफेंस इक्विपमेंट बेचने के लिए या डिफेंस टाइज बढ़ाने के लिए। और फायदा इस चीज में क्या है, इंडिया को है। फाइन, ये है डिप्लोमेसी का खेल। Second, civil aviation nuclear cooperation between India and France. Civil तो है ही, न्यूक्लियर कॉपरेशन बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि हम लोग अभी तक न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी रशिया से लेते हैं, बट आप एक चीज सुन रहे होगे आई टी ई आर, इसका फुल फॉर्म क्या है एक बार सर्च करिए। और हम लोग न्यूक्लियर फ्यूजन, देखिए दो तरह का रिएक्शन होता है, फिजन एंड फ्यूजन। फिजन में एक एटम दो में टूट जाता है और फिजन में दो एटम मिलके एक बन जाता है। फ्यूजन रिएक्शन कहाँ होता है, सन में होता है। तो आप ये याद रखिए कि अगर हम लोग सस्टेन कर लें न्यूक्लियर फ्यूजन रिएक्शन को, तो वर्ल्ड का जो क्राइसिस है इलेक्ट्रिसिटी से लेके नीड ऑफ एनर्जी को लेके, ये खत्म हो जाएगा। तो न्यूक्लियर फील्ड एक बहुत ही बड़ा अपकमिंग फील्ड है जिस पे हम लोग आगे चल के चर्चा करेंगे। अब आइए ये देखिए, यहां लिखा ही है IAEA, International Atomic Energy Agency. Fine. Now similarly both France and India support formation of multipolar world. जो मैंने कहा था पहले सिर्फ दो पोल था, यूएस एंड रशिया। या तो आप यूएस के साथ हैं या तो आप रशिया के साथ हैं। और यहां होता था प्रॉब्लम कि जब आप एक तरफ चले जाएंगे तो आप दूसरे से फायदा नहीं ले पाएंगे। अगर इस तरफ हो तो इस तरफ से फायदा नहीं, इस तरफ तो, तो इसके लिए एक आया ऑल्टरनेटिव नैम। इसके बारे में हम लोग फुल डिस्कस करेंगे। बट अब क्या है, नैम से भी आगे बढ़ चुका है क्योंकि अब चाइना भी है, इस तरफ france भी है, ऊपर इजराइल भी है एंड नीचे इंडिया भी है, इस तरफ ब्राजील भी उभर के आ रहा है। तो चलिए ब्राजील तो अभी बहुत कम पावरफुल माना जाता है, बट france, चाइना, इंडिया ये लोग भी अब गेम में आ रहे हैं। अब चाइना को काउंटर तो यूएस कर रहा है, बट क्या यूएस अकेले काउंटर कर सकता है? No, everybody needs the help of India.
चाणक्य का एक बहुत ही बड़ा फ्रेज है कि अगर तुम्हारे बगल में कोई शत्रु है तो उसके बगल में जो उसका शत्रु है और वो उससे पावरफुल है, उससे दोस्ती कर लो। क्यों? क्योंकि आप जानते हो एक म्यान में दो तलवार नहीं रह सकती, दो सुपर पावर वर्ल्ड में नहीं रह सकते। तो जब भी सुपर पावर्स दो या तीन बनेंगे, उसे उससे बड़ा सुपर पावर काउंटर करना चाहेगा। और अगर वो लोग दोनों टक्कर के हैं तो जो उसके बाद का पावर है, जो जिसके तरफ होगा, वर्ल्ड उसके तरफ जाएगा। तो इंडिया क्या कर रहा है? इंडिया किसी के तरफ नहीं जा रहा, इंडिया यूएस एंड यूरोप को अपने तरफ ला रहा है। सेकेंडली, रशिया को भी काउंटर करके बैलेंस करके चल रहा है। ये नहीं कि अगर हम यूएस के तरफ हैं या यूएस हमारे तरफ आ रहा है, france हमारे तरफ आ रहा है, तो रशिया के साथ रिलेशन खराब हो रहा है, ये भी नहीं। ये ही डिप्लोमेसी का गेम है। अगर ये गेम आपको समझ में आ गया तो एट प्रेजेंट इंडिया का जो पोजीशन है पूरे वर्ल्ड, एंटायर वर्ल्ड में, वो आपको समझ में आ जाएगा। Fine, counter terrorism, fake money and various other thing, OECD, ये सब कवर होगा। फाइन, तो आज का क्लास हम लोग यहीं पे soft power diplomacy, hard power बता चुके हैं हमने, ठीक है। ये जब भी मीटिंग होता है उनका फोटो है, france outlook towards India, France Indians को कैसे देखते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और एक बहुत ही बड़ा बात है कि we know India is very difficult super power, अब लाइक अ बिग france. देखिए, डिफिकल्ट सुपर पावर का मतलब क्या होता है? आप अपनी बात इंडिया के मुंह में डाल के कहा बोल नहीं सकते। जैसे कि आप देख रहे होगे रशिया से जब हम लोग ऑयल परचेस कर रहे थे, बहुत दबाव आया कि रशिया से ऑयल परचेस ना करो, बट क्या इंडिया ने रोका? नहीं, इंडिया ने बहुत ही सटीक जवाब दिया है हर जगह। ये नहीं कि आज पूछा गया कल जवाब दिया, ऑन स्पॉट हमारे फॉरेन मिनिस्टर ने उन्हें जवाब दिया है और उनका काउंटर क्वेश्चंस वापस नहीं आया है। तो इसीलिए कहा जाता है वेरी डिफिकल्ट सुपर पावर। और अब तो ये सिचुएशन है कि यूरोप को डीजल सबसे ज्यादा इंडिया से सप्लाई हो रहा है, दैट तो प्रीमियम रेट पे। फाइन, इधर आइए, अब क्या है यहाँ पे, ये सब मैंने कह ही दिया था। French president Macron motto allied but not aligned, मतलब अलाइड हैं बट अलाइन नहीं है। जरूरी नहीं है कि तुम जो करोगे उसको मैं साथ देंगे, नहीं, अगर तुम सही करोगे और हमारे फेवर में होगा। देखिए एक बात हमेशा याद रखिएगा, इंटरनेशनल रिलेशनशिप में एथिक्स बैक सीट ले लेता है और वहां पे सेल्फ जो फायदा है, खुद का फायदा, वो फ्रंट सीट पे आ जाता है। इसीलिए ये नाम है एलाइड बट नॉट अलाइन। हमारे फायदा हो तो हम अलाइड हैं, अगर हमारा फायदा नहीं हो तो हम नॉट अलाइन हैं। ये अगर आप समझ गए तो पूरा डिप्लोमेसी का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये। और same way echoes the Indian external affair minister doctor S Jaishankar.
India is entitled to have its own side. मतलब ना हम यूएस के ना हम रशिया के, इंडिया खुद के ही तरफ है, खुद का ही अपना एक स्टैंड है जिसको कहते हैं डेमोक्रेटिक स्टैंड, या फिर खुद का ही अपना थिंकिंग है, खुद का ही एक जाँच करने का ये है और उस पे चलने का ये है। इसको स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी भी कहते हैं, मतलब हमारे इंटरनल कोई भी डिसीजन एक्सटर्नल चीज से अफेक्ट नहीं होगा, और ये चीज बहुत ही अच्छा से आप लोग देख रहे हैं। फाइन। और देखिए स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी का मतलब क्या है, इधर भी लिखे हैं, defined capability to make decision independent from external pressure. Now जो है हमारे Shri narendramodi ji guest of honour मिला है France national day जुलाई 14 पे, also known as Bastille Day with an occasion showcase to strength and dependence of bilateral relationship. अब नेक्स्ट जो सीरीज होगा उसमें ये डिस्कस करेंगे कि ये जो इनको मिला है हाईएस्ट ऑनर, ये क्यों मिला है और अभी क्या रेलेवेंस है इनको ये हाईएस्ट ऑनर मिलने का। क्या ये हाईएस्ट ऑनर मोदी जी बहुत बार गए हैं, क्या ये हाईएस्ट ऑनर पहले नहीं मिल सकता था, अभी मिला है तो उसका क्या रेलेवेंस है, ये समझना बहुत जरूरी है। अगर आप ये समझ गए तो ये अभी क्यों मिला है इसको आप डिसाइफर कर पाएँगे। तो नेक्स्ट जो सीरीज होगा बहुत ही जल्दी आएगा और बहुत ही स्टैंडर्ड की होगी। सो, आप हमें हेल्प करिए, लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए एंड शेयर करिए इस चैनल को, बिकॉज हम लोग बहुत ही ज़्यादा एफर्ट डाल रहे हैं आपको इतना क्वालिटी कंटेंट इतनी अच्छे तरीके से समझाने के लिए। धन्यवाद। Subscribing off, sorry, signing off, Suraj.